आपने ये अनुभव किया होगा, कई लोगों के जीवन में बार बार कई दुर्घटनाएं होती हैं। कई लोग तो हमसे भी आके कहते, बोले महाराज जी हमारे एक्सीडेंट बहुत होते हैं, ये तो भगवान की बड़ी कृपा है कि हम बच गए। एक माता जी ऐसी थी, वो माता जी बोली महाराज हमारा क्या होगा, क्या हो गया? बोले हमारे घर में चार चार मौतें एक्सीडेंट से हुई हैं, वो भी जवानों की। खतरनाक बात है, सुनना एक न्यूज़ अलग बात है, लेकिन जिसके जीवन में ऐसा बीता हो उसका दर्द कितना बड़ा होगा। तो हमको लगा कि नहीं, हमें भी कुछ करना चाहिए, तो प्लान किया और फिर भगवान शिव की कृपा हुई तो आपके पास में ये उपाय पहुंच रहा है। शिवरात्रि वाले दिन जिन लोगों को लगता है कि हमारे जीवन में तमाम ऐसी दुर्घटनाएं होती हैं, सात दुर्घटनाओं का सामना करना पड़ता है, इससे बचने के लिए शिवरात्रि के दिन, वैसे हर महीने में शिवरात्रि आती है, ठीक, लेकिन ये शिवरात्रि पूरे साल भर की शिवरात्रियों का फल देने वाली है। तो इसलिए इस शिवरात्रि जो एक मार्च की, इस शिवरात्रि पर आपको एक कार्य करना चाहिए। क्या करना चाहिए? भगवान शिव का अभिषेक करने के बाद, भगवान शिव का पूजन करने के बाद, भगवान शिव पर एक सौ आठ बेलपत्र और एक सौ आठ धतूरे चढ़ाने चाहिए। एक सौ आठ बेलपत्र और एक सौ आठ धतूरा आपको चढ़ाना चाहिए। और इससे शिवरात्रि पर महामृत्युंजय का जाप करते हुए, ऐसे ही नहीं, लेकिन एक और बात है, महामृत्युंजय का जाप यज्ञोपवीतधारी ही कर सकता है। यह सावधानी पूर्वक सुन ले। जिसने यज्ञोपवीत धारण नहीं किया है वो महामृत्युंजय का पाठ नहीं करेगा, और जिन्होंने यज्ञोपवीत धारण नहीं किया उनको आ, ये मंत्र सुनना भी नहीं चाहिए। ये सावधानी पूर्वक कहने वाली बात है इसमें। तो बोले महाराज महामृत्युंजय का पाठ तो आप मना कर रहे हैं, लेकिन जो यज्ञोपवीत धारी हैं वो इसको पाठ को करें। जो यज्ञोपवीत पहने हुए हैं, स्त्रियां भी नहीं करेंगी इसको, आपके लिए नहीं है, पुरुष ही करें जिन्होंने यज्ञोपवीत धारण किया हुआ है, वो इनको चढ़ाते समय महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। अब बोले महाराज तो जो यज्ञोपवीत नहीं पहने हैं और जो देवियां हैं फिर तो ये करेंगी नहीं? बोले नहीं करेंगी।
बोली वो क्या करें? हम बताते हैं, पंडित जी के पास आओ, सब ऑप्शन है। एक ऑप्शन है क्या? आप बेलपत्र धतूरे चढ़ाते समय आपको क्या बोलना है? शिवाय नमः, शिवाय नमः, नमः शिवाय नहीं बोलना है। सावधानी पूर्वक सुने एक एक शब्द को। नमः शिवाय नहीं बोलना, नमः शिवाय भी यज्ञोपवीतधारियों को बोलना चाहिए। आप कहें कहां के छोड़ोगे, अब हम बता तो रहे उपाय। शिवाय नमः, दोनों का फल बराबर है। नमः शिवाय और शिवाय नमः दोनों का फल बराबर है। अधिकार की बात है कि तुम पहली पत्थर पे बैठे हो और तुम दूसरी पत्थर पे बैठे हो, इतना फर्क है और कुछ नहीं, दोनों का फल बराबर है। तो जिनके यज्ञोपवीत नहीं है और जो देवियां इस कार्य को करना चाहती हैं, पूर्णतः लिख लें शिवाय नमः, शिवाय नमः, ऐसे एक सौ आठ बेलपत्र चढ़ानी है, शिवाय नमः, शिवाय नमः, शिवाय नमः, और फिर धतूरा चढ़ाते समय भी शिवाय नमः। कितनी देर लगेगी? दस मिनट भी नहीं लगने। मैं जो कह रहा हूं बीस भी लग जाएं तो आपके जीवन का संकट कट जाएगा। और यही शिवरात्रि आपको सुख संपदा प्रदान करने वाले है।